Pcs Guruji में आपका स्वागत है। दोस्तों, UPPCS 2023 प्री का एग्ज़ाम आज ख़त्म हुआ है और उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने जितना आपने अपने आप से उम्मीद की थी कम से कम उतना तो करके आए होंगे अब। ठीक है, सफलता असफलता तो ऊपर वाले के हाथ में है, लेकिन जितना आप अपने आप से उम्मीद कर रहे थे अगर वो आप अचीव कर पाए हैं तो यकीन मानिएगा भले ही लिस्ट में आपका नाम हो या ना हो, लेकिन मैं आपको सफल कहूँगा। तो कम से कम इतना तो आप अपने लिए लेके चलिएगा। अब बात ये हो रही है कि Cut Off कितना जाएगा। जैसे आप लोगों ने पेपर दिया उसके बाद लगातार आपके दिमाग में चल रहा हो Cut Off कितना जाएगा। तो अभी पेपर मेरे पास आ गया है, लेकिन डिटेल एनालिसिस मैंने नहीं की है। लेकिन एक वीडियो ज़रूरी था बनाना कि आपको मैं एटलीस्ट कुछ हिंट दे पाऊँ कि जो मैंने थोड़ा बहुत समझा है पेपर से और जो मुझे स्टूडेंट से बात करके अंदाज़ा लग पा रहा है उसके बारे में मैं बता पाऊँगा मैं आपको। तो Cut Off से पहले पहले पेपर आया कैसा, ये मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है उसको जाना ज़रूरी है। आप अब कमेंट बॉक्स में अपना प्लीज़ बताइएगा कि आपको पेपर कैसा लगा, ठीक है, क्योंकि सब इंसानों की, हर स्टूडेंट की अपनी प्रिपरेशन होती है तो उसको उस हिसाब से लगता है। पेपर जो मैंने देखा उसमें ये देखा है कि जो एनवायरनमेंट का जो पोर्शन आया है और जो इकोनॉमी का जो पोर्शन आया है, ये थोड़ा सा मुझे ज़्यादा क्वेश्चन लगे इसके अंदर। मतलब अमूमन इतने क्वेश्चन नहीं होते हैं, क्वेश्चन ज़्यादा थे और उसकी क्वालिटी भी ज़्यादा थी। तो अगर देखा जाए तो 35 से 40 सवाल ऐसे थे जो कहीं ना कहीं जो पीसीएस में पहले ट्रेंड आया करता था कि थोड़ा सा एनवायरनमेंट को बे-, बेसिक सवाल पूछते थे, उससे हट के थोड़ा सा एडवांस सवाल पूछा है, स्टेटमेंट के सवाल आए हैं और थोड़ा सा इकोनॉमी के बजट के बहुत सारे सवाल आपको देखने को मिले। और बजट के सवाल सिंपल बजट के सवाल नहीं आए, थोड़ा सा मतलब आप देखो स्टेटमेंट वाले हैं, 3-4 ऑप्शंस पे कंफ्यूज करने वाले थे, तो जो देखने में तो आपको आसान लगते हैं बट, बट वो कहीं ना कहीं कंफ्यूज कर देते हैं। तो चीज़ें उतनी सिंपल नहीं है जितनी लगती है। कई बार क्या होता है कि जब हम एग्जाम देकर आते हैं तो हमें, हम एक अलग मोमेंटम में होते हैं, अलग अलग उसमें होते हैं, तो हमें लगता है कि पेपर बहुत आसान है और बहुत हाई जाएगा Cut Off. लेकिन जितना मेरा एक्सपीरियंस रहा है, मैंने एक चीज़ देखी है कि जब पेपर देने के बाद जब हम 4-5 घंटे गुजा-, गुजार देते हैं तो उसके बाद हम देखते हैं कि धीरे धीरे करके रियलिटी हमें समझ में आती है और हमें लगता है कि Cut Off या पेपर उतना भी आसान नहीं था जितना लोग कहते हैं। फिलहाल के आज के पेपर में तो मैं कहूँगा कि पेपर दो तरह से मुझे लगा। एक तो कुछ 80 से 90 क्वेश्चन मुझे लगे कि जो easy, easy to medium type के क्वेश्चन है, जो पीसीएस की तरह के क्वेश्चन है, 80 टू 90 क्वेश्चन, जो पहली बार मैं, अभी मैं बहुत डिटेल में नहीं गया हूँ, लेकिन जितना मैं कह रहा हूँ कि 80-90 क्वेश्चन मुझे लगा कि हाँ भाई ये पीसीएस ओरिएंटेड है। अगर किसी ने भी ठीक से पढ़ाई की होगी, थोड़ा सा घटना चक्र ढंग से पढ़ा होगा, इसके 80-90 क्वेश्चन तो हो जाना चाहिए इसके अंदर। अब उसमें आप गलत करके आते हो क्या करते हो वो अलग बात है, लेकिन 80-90 क्वेश्चन मुझे लगा कि उस तरह के होने थे। कुछ क्वेश्चन जैसे मैंने कहा कि लगभग 30-40 सवाल ऐसे थे जो यूपीएससी के अप्रोच कर रहा था, उसको लेकर जा रहा था, तो थोड़ा सा वो ट्रिकी मैं कह सकता हूँ कि है इसके अंदर। करंट अफेयर्स सवाल थोड़े से कम रहे, साइंस बिल्कुल ज़्यादा नहीं थी, बहुत कम थी, फिजिक्स तो बिल्कुल नहीं था, केमिस्ट्री बिल्कुल नहीं था, थोड़ा बहुत बायोलॉजी के सवाल आए थे इसके अंदर, ठीक है। इकोनॉमी और एनवायरनमेंट बहुत ज़्यादा उन्होंने पढ़ा दिया। अब कट ऑफ की अगर बात करते हैं दोस्तों, तो कट ऑफ को मैं जो समझ पा रहा हूँ, देखिए अभी तो मुझे नहीं पता क्या है क्या नहीं है, लेकिन एक रेंज मैं मैं समझ पा रहा हूँ कि रेंज जो है वो कम से कम, देखिए कट ऑफ कट ऑफ को समझते पहले, कट ऑफ ना जो आपकी होती है वो नंबर ऑफ वैकेंसीज के ऊपर डिपेंड करती है कि कितनी सीट्स हैं, कितनी सीट्स हैं, ठीक है। अगर जितनी नोटिफिकेशन में सीट्स आई थी लगभग 171, ठीक है, आई थिंक 171 थी 173 थी, अगर इतनी ही सीट्स रह जाएंगी तब तो समझे कट ऑफ बहुत ऊपर जाएगा, ठीक है, क्योंकि भाई वन सेवेंटी वन को अगर आप पंद्रह से मल्टीप्लाई कर देंगे तो उतने ही लोग मेंस देंगे, तो मान के चलिए कि 90 प्लस तो जाएगा ही जाएगा, फिर 90 क्या फिर और भी ज़्यादा जा सकता है, ठीक है। लेकिन जैसे मैंने पहले भी कहा था कि पीसीएस के अंदर कट जो वैकेंसीज होती हैं, जब तक आपका पीसीएस प्री का रिजल्ट नहीं आ जाता तब तक सीट्स बढ़ती रहती हैं, बढ़ती रहती हैं, ठीक है। और इस बार भी संभावना है कि ऐसा ही होगा, और मुझे लग रहा है कि इस बार कुछ भी कर लो आप ना, लगभग साढ़े चार सौ सीट्स तो के आसपास तो रहना चाहिए ही चाहिए। कि अब कितना होता है कितना नहीं होता ये तो अलग बात है, लेकिन साढ़े चार सौ के आसपास रहना चाहिए, क्योंकि इतना ही चार सौ से साढ़े चार सौ के बीच में लगातार कई सालों से चला आ रहा है, तो इस साल भी लगभग इतना रहना चाहिए। तो अगर साढ़े चार सौ के आसपास सीटें रहीं तो समझिए कट ऑफ फिर नीचे जाएगा, फिर कट ऑफ काफ़ी नीचे जाता है, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा लोग मेंस लिख पाते हैं। तो फिर अगर लग, मैं अगर ये मान के चलता हूँ कि अगर साढ़े चार सौ सीट्स आ गई हैं, वैसे साढ़े चार सौ आ गई हैं, तो आपका cut off something something eighty three से लेकर 87 के आसपास जाना चाहिए। ये मेरी रेंज है। अब आप कहोगे सर ये किस रेंज निकाली, 83 से लेकर 87 जो है, तो जैसे मैंने कहा कि नंबर ऑफ सीट्स पे डिपेंड करता है, ठीक है, तो 83 से लेकर 87 एक रेंज रखी है। 87 से ऊपर या 88 से ऊपर जाना आ, मैंने पहले भी कहा था कि बहुत मुश्किल होता है, नहीं जाएगा। आ, मुझे तो बिल्कुल नहीं लगता कि नहीं जाएगा, क्योंकि मैंने पहले भी आपको एक नेचर्स फॉर्मूला अपना बना के दिया था, इसमें मैंने कहा था कि, कि किसी भी हालत में 88 या 80% सब से ऊपर का चीज़ें नहीं होगी। अब देखना वाला उसमें फॉर्मूले में, ठीक है, तो उसके हिसाब से अट्ठासी सवाल, अट्ठासी क्वेश्चंस के ऊपर कट ऑफ जाने की संभावना काफ़ी कम है। तो उसको भी अगर कंसिडर कर लें और आज के पेपर के लेवल को भी कंसिडर कर लें और नंबर ऑफ सीट्स को भी कंसिडर कर लें, तो 83 टू 87 के आसपास रहेगा। अगर कुछ भी ना करो तो अगर इन दोनों का मीन निकालो तो 85 के आसपास कट ऑफ रहने की संभावना है। फिर से कह रहा हूं कि ये सब अभी नंबर ऑफ सीट्स पे डिपेंड करेगा, लेकिन अगर आप लोग जिस, जिस किसी का भी जिस किसी का भी सामान्य श्रेणी के अंदर यानी जनरल कैटेगरी के अंदर, ठीक है, लड़का या लड़की जो भी है, अगर आप 80 प्लस आप, आपका बना है, मामला बन गया है, 80 प्लस मामला बन गया है, तो मैं चाहूँगा कि आप ना मेंस के लिए अपने आप को मेंटली तैयार कर लीजिए। 80 प्लस अगर बन रहा है, क्योंकि अगर देखिए 84, 83, 84 के अगर आसपास है तो, तो आपको 100% आप मेंस लिखोगे, बहुत संभावना है कि लिख दोगे आप। लेकिन जिसकी अगर 80, 81, 82 भी आ रहा है तो भी मुझे लगता है कि आउटसाइड चांस रहने की संभावना है। अगर नंबर ऑफ सीट्स बढ़ गई तो आपका Cut Off में नाम आ जाएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा सीट्स, बहुत ज़्यादा Cut Off ऊपर नहीं जाता है। कोई ये बोले कि 90 पहुंच जाएगा, 95 पहुंच जाएगा, ऐसा ऐसा होता नहीं है, ऐसा होता नहीं है। एक, एक, एक रेंज रहती है, स्टूडेंट्स अचानक से नहीं बढ़ जाते हैं। और आप लिख लेना कि 85 से ऊपर जाएगा नहीं कभी किसी भी हालत के अंदर। आप चाहे कुछ, कुछ लोग आपको बोलेंगे अरे बहुत पेपर आसान था, तो एक दो के आसान कह देने से बाकी लोगों का पेपर आसान नहीं हो जाता, ठीक है। तो इस रेंज में रहने की संभावना है। फिर भी मैं कल और थोड़ा एनालिसिस करके आपको वीडियो दूंगा। आज के लिए फिलहाल दोस्तों इतना ही है, थोड़ा सा देख लीजिए, आप लोग थक गए होगे। और जो भी आप करके, मैंने जिस फिर पहले भी कहा था कि अगर आपने अपनी उम्मीदों के हिसाब से, अपनी क्षमता के हिसाब से अपनी प्रिपरेशन का नंबर आप ला पा रहे हो, ठीक है, जितनी आपने प्रिपरेशन की है उतना आप ला पा रहे हो, तो अपने आप को सफल कहिएगा, अपने आप को मोटिवेट कीजिएगा, ठीक है। घबराइए, मतलब ये नहीं कि न-, लिस्ट में, लिस्ट में नाम आएगा तब आएगा, लिस्ट में नाम जब आएगा तब आएगा। पहले अपने मन में तो अपनी रिस्पेक्ट पैदा कीजिए आप। तो अगर आप लोगों ने 80 के आसपास पहुंचे हो तो उसका मतलब है कि आपने मेहनत की है और आप बधाई के पात्र हो। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगा। धन्यवाद।